अच्छा एक्रत स्कूल शिक्षा पद्धिती देखिए डवल ई जल्दी से बताओ इसका क्या आरत है कौन सी स्कूलों में प्रात्मिक और उच्छ प्रात्मिक उसके बाद देखिए मैंने दूसरा एक शब्द लिखा था एस इप क्या है ये ये कौन सी स्कूल है पहली से लेकर बार वी तक या पहली से लेकर दस वी तक कौन सी है आज के दिन देखे प्रे प्राइमरी से लेकर कहां तक है ये बारवी तक, लेकिन हम बात कर रहे हैं, जब ये दो विभाग अलग-अलग चलते थे उस समय, जिसमें दो प्रकार के स्कूल होते थे, एक मादमिक और एक उच्च मादमिक, उसके बाद मैंने लिखा दा, SCE, SCE, School Education, ये कहां से कहां तक है, Pre-Primary से लेकर बारवी तक, एक देखिए और सीख लेते हैं थोड़ा सा TE, Teacher Education, क्या है ये मिनिंग, जो आज हम पढ़ेंगे, आगे अपने इसके अंदर, Teacher Education, TE, और बाकी ये शब्द हैं अपने इसमें, पढ़ रहे थे हम, राजयस्थान, एकी क्रत जो अभी बनाई गई थी, School शिक्षा, कौन सी सिक्षा की बात कर रहे हम, School शिक्षा पद्धती, या हम इस पद्धती को क्या कहते हैं, इस पद्धती में संकुल बनाए गई थे, School शिक्षा के संकुल बनाए गई थे, और संकूलों के देखे कितने इस्तर बताई थे मैंने आपको पांच, कितने इस्तर बनाए गए हैं, पांच इस्तर बनाए गए हैं, हर लेवल पर एक एक अधिकारी का नाम भी लिखा होगा मैंने, राज लेवल पर कौन है, जिला लेवल पर कौन है, शंभाग लेवल पर कौन हैं, तो बताइए जिला लेवल का सर्वच पदा अधिकारी का नाम क्या है, क्या नाम है, हिंदे में क्या नाम होगा, पढ़ के देखिए, मोख्य जिला, सिक्षा, अधिकारी, और खंड लेवल के अधिकारी का नाम, रज उसके बाद क्या था संभाग उसके बाद कौन सा था जिला और उसके बाद खंड और सबसे लास्ट में कौन सा था पंचायत ये इस तर थे देखे अपने और हर लेवल पर देखे एक एक अधिकारी बिठाया गया है जैसे संभाग लेवल पर मैंने आपको बताया था जेडी यहाँ पर सीडियो यहाँ पर सीबीयो और यहाँ पर पी डबल ईयो और सहरी छेत्र हो तो यूसी ईयो ये देखे संभून स्कूल सिख्षा का अधिकारी है ना तो S E लिखा है और ना डबल ई लिखा है इसका मतलब संभून स्कूल सिख्षा का अधिकारी बट यहाँ देखोगे तो क्या है ये केवल आठवी तक के स्कूलों का अधिकारी है और ये भी देखे यहाँ डबल ई ये भी आठवी तक के स्कूलों का अधिकारी है क्यों कि इसका जो अधिकारी होता वो होता प्राचारी है कौन होता है ये प्राचारी है अब जो प्राचारी होता है वो आप देखे कोई भी senior school हो उन सब में principal ही होता है प्राचारिये तो अपने बराबर के पद के अधिकारी कम नहीं बन सकता कोई भी अगर उस पद से नीचा हो तो उनका अधिकारी बन सकता है बराबर वालों का कोई भी अधिकारी अब principal का principal अधिकारी कैसे बन सकता है पूरी पंचायत का नहीं है किसका है एलिमेंटरी एजूकेशन का केवल किसका है एलिमेंटरी एजूकेशन का तो इस तरह से देखिए अपने इसके अंदर ये पांच इस्तर बनाई गए है और उनके पदा अधिकारी अब आता है देखिए जो मेने अधिकारी अधिकारी संकूल का मतलब सारी शिक्षा एक जंगाटी करना एकिकरत करना एकिकरण करना डिपार्टमेंट विख्रे वे थे एलिमेंटरी के अल耀ग सेकेंडरी के लाग सबको एक कर दिया तो नाम दे दिया उनको शंकूल नाम यह संकूल अब जैसे अपने जैपूर के अंदर सिक्षा संकूल हमारी स्कूल सिक्षा है कि जितने भी उफिस सारे वही है जलá तर तो संकूल में बना रखे यह की जगे इसलिए संकूल कहते हैं संकूल एक English में नाम होता है cluster, सारी जगें को क्या कर दिया जाए, एक जगें collect कर दिया जाए, अब देखें, अधिकारियों के हम बात कर रहे थे, HM, और दूसरा, vice principle जो व्यक्याता से बन रहे है, ये देखें सबसे नीचे अधिकारी, अब HM तो है नहीं, कौन बचा हमारे पास, voice principle, इसके बाद कौन बनता है, principle, उसके बाद कौन था, DO, उसके बाद कौन है, DD, उसके बाद JD, और उसके बाद AD, ये देखें, ये शिक्षा विभाग के अध पर देखो, ये तो सही है, लेकिन ये नहीं है यहाँ नाम, ये कौन बनेगा, मुख जिला, सिक्षा, अधिकारी कौन बनेगा, बनेगे इन में सही कोई एक, क्योंकि ये मैंने आपको लिखवाया था, ये अधिकारी है अपने, अब आप सोचो, कि जब ये बैठा है, संभा का होता है ये, अच्छा, खंड लेवल पर अधिकारी कौन है, C, B, E, O, ये कौन होगा, ये रैंक का होगा, देखो, ये कौन सी रैंक का होगा, डीयो रैंक का, देखे, यहाँ बैठेगा, और उसके बाद डीयो के नीचे कौन है, प्राचारिये है, देखो ये, जो पीपी लिख रखा मैंने, प्रंसिपल, वो कहा होगा, यहाँ देखे, पंचायत लेवल पर, इस तरह से बनाया गया, कैडर, देखे, प्रंसिपल, डीयो, डीडी, जेडी, और एडी कहां बैठेगा, ये राजज लेवल पर बैठेगा, देखे, मैंने आपको बताया, तीन ही पोस् करती थी, हमारे इन अधिकारियों का पर्मोशन होता, उससे पहले रिटायर हो जाये करते थी, इसलिए पोस्ट खाली, आरेस को दे दिये, बाकी जगे किसको दे दी, आरेस अधिकारी बैठते हैं इसमें, अब लिखो, एक-एक करके हम इन इस तरों को पढ़ेंगे, सबसे पहले डालिए, राज इस्तरिये स्कूल सिक्षा पद्धिती या राज इस्तरिये स्कूल सिक्षा संकुल, सबसे पहले कौन सा इस्तर आता है हमारा राज, तो लिखे, राज इस्तरिये शिक्षा संकूल, पद्धिती ये जो नई पद्धिती आई है, इसमें क्या कह गया है, इस पद्धिती में देखे, सबसे उपर जो रिखा गया है, शिक्षा विभाग का अध्यक्ष, अध्यक्ष कोन होता है, शिक्षा मंत्री होता है, देखो, उपाध्यक्ष कोन बनेगा, राज्यमंत्री और राज्यमंत्री कौन है इस समय नहीं वो उच्छी सिख्षा में है कोलेज सिख्षा में हम पढ़े स्कूल सिख्षा राज्यमंत्री इस समय कौन है जाईदा खान कौन है जाईदा खान और केबिनेट मंत्री कौन है बीडी कल्ला साब जिनका नाम है बुलाक ऐस्टी दाश कल्ला उपाध्यक्स पाध्यक्स कौन बनेगा जो भी राजमंत्री होगा वो क्या बनेगा उपाध्यक्स कौन है इस समय जाहिदा मेरम उसके बाद आता है हां देखिए हम्हारी स्कूल शिक्षा का संचालक संचालक कहो या इन्चार्ज और इसी को हम कहते हैं सिक्षा सच्ची एजूकेशन सेकेटरी और ये इन्चार्ज बनेगा कौन ये इन्चार्ज बनेगा जो सिक्षा सच्ची होगा वर्तमान में यदि हम बात करते हैं तो देखिए कौन है इस समय कल मैंने बताया था ACS क्या नाम था अर्पना अरोडा वो क्या है ACS के डरकी है यह देखे अच्छे यह दिकार तो बदलते रहते सरकार जब चाहे जब ट्रांसफर कर देती है इनके नीचे देखे होता है और वो देखे हमारा कहला था आयुक्त इनके नीचे कौन होता है आयुक्त आयुक्त कौन बनेगा देखिए विशिष्ट सासन सच्चिव ग्रेड का बनेगा देखिए हमारे सिक्ष्या में क्या है आयुक्त और यह भी IS होता है विशिष्ट सासन सच्चिव कौन बनता है IS पहले यहां पर लगाया गया है किसको लगाया गया था चित्रा गुपता को लगाया गया है विशिशासन सच्चिव देखिए अर्थात क्या है वो आयुक्त है कमिशनर है हमारे सिक्षा विभाग में क्या नाम है चित्रा गुपता तो यह नाम कोई जरूरी नहीं है आपको याद हूँ यह तो ट्रांसपर होते रहते हैं और बदलते रहते हैं देखिए यह सब छीजें तो लेकिन यह जरूर पता होना ची अध्धष कौन होताsite इंचार्ज कौन होता है अईूक्त कान होता है और आईूक्त के नीचे देखें, चार इंस्ट्टूट चलती हैं, हमारी स्टेट कैडर की, कितने चलती हैं? चार, दो तो निदेशाले हैं, देखो, निदेशाले, कहां पर हैं निदेशाले? कितने हैं दो संख्या दो और मुख्या कौन होगा निदेशक मुख्या क्या कहलाएगा निदेशक आई ए एस उसके बाद देखिए दूसरे नमबर पर आर एस सीाइड यह कांपर ए उद्यपूर अभी तो यह सोट में नाम सीखो पूरा नाम जब में टोपिक पढ़ाऊंगा तब आपको बताऊंगा इसका पूरा नाम क्या है ठीक एए और इसका भी मुख्या कौन होता इह निदेशक इसका भी मुख्या कौन है निदेशक और निदेशक कौन होता है IAS या RAS और इस समय कौन है इसके निदेशक सिरीमति कवीता पाठक प्रियंका जोदावत्ती उनका ट्रांसपर हो गया और उसके बाद आगी है कवीता पाठक अब चलते हैं आगे देखें अगला आता है R.C.S.E. ये तो पढ़ना आता है मैं S.E. तो जल्दी से बताओ क्या है इसकूल एजुकेर राजस्थान कॉंसिल आप इसकूल एजुकेर राजस्थान इसकूल सिक्षा परिशद हिन्दी में भी लिख देता हूँ राजस्थान इसकूल सिक्षा परिशद ये देखें और इसका मुख्या कोन होता है आयुक्त ये जो उपर है ये ही इसका मुख्या होता है आयुक्त इसका मुख्या और ये दोनु बराबर होते हैं देखें ये अब आप देखिए राज लेवल पर कितनी इंस्टिटूट होगी दो और एक तीन और एक चार ये है हमारा इस्टेट लेवल का कैडर देखो यह वही है देखिए विश्ष शासन सचीव शासन सचीव कोन बनेगा आयूक्त देखिए जो सेकेट्रेट में पोँच जाता है वो व्यक्ति शासन महँता है और यह क्या कहलाएगा का अमारी परिशद का आयूक्त है इसका कि आई एस ही होता है यह भी लिखा भी है मैंने आई एस ताकि आपको कंफ्यूज नहीं रहें धीरे-धीरे चीज़े याद होती है यह भी कौन है आई एस लिख देता हूं एक बार और और इस परिशद का एक सचीव होता है SPD स्टेट प्रोजेक्ट डाइरेक्टर कहते हैं जिसको वो भी आई-एस होता है इसका सचीव जो बनाते हैं तो आयुक्त कोन है इस समय चित्रा गुपता निदेश कोन है इस समय कोई नहीं यह अभी देखिए आरेसी आरेटी का निदेश कोन है कवीता पाठक इसे जानकारी के लिए जी के बढ़ाने के लिए लिखना चाहूता आप लिख सकते हो है इनके नाम की वर्तमान में कोन है यह है पूरा का पूरा स्टेट कहड़ा राज जिस्त्रिय शिक्षा संकुल पदती अब कई बार यह रहता है साब क्यूश्चन कहां से पूछेगा देखिए दो तीन तरह होता है एक तो पूछ लेता है वर्तमान में स्कूल शिक्षा विभाका अद्यक्स होता है मुख मंत्री सी एस शिक्षा मंत्री यह शिक्षा राज्य मंत्री ऐसे उप्सन आएंगे आपके कौन होगा, शिक्षा मंत्री है अध्यängerक्न, दूसरा सवाल देखिए, स्कूल शिक्षा का इंचार्ज होता है, शासन सचीव, विषिश शासन सचीव या कोई और नाम दे दिया जाए या निदेशक दे दिया जाए ऐसे, तो हमें पता होना चाहि इंचार्ज ही कौन है, शिक् देखिए यहां पर फिर आता है आयुक्त आयुक्त कौन बन सकता है जो विशिश शासन सची होगा वो क्या बनेगा आयुक्त किसी को भी लगा दो चाहे गौर में अब एक सवाल और भी पूछ लिया जाता है देखिए इस्कूल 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 इस्कू है दूसरे नंबर पर सक्ची हुए तीसरे नंबर पर कौन है और चौथे पर कौन सा है ऐसे सवाल पूछेगा और पूछेगा क्या हमसे इनको क्रम से लगवा सकता है या इन में से पूछ सकता है रास्तान स्कूल शिक्षा परिशत का मुख्या कौन होता है और यह तो मैं लोगों को जब समगर शिक्ष्य अभियान पड़ेंगे ना, तब अलग से पड़ेंगे पूरा स्ट्रेक्चर इसका, क्यों? क्योंकि समगर शिक्ष्य अभियान को चलाती यही है, समगर शिक्ष्य अभियान की नोडल एजन्सी यही है, तो इसको तो पढ़ना पड़ेगा हमे निदेशाले का काम क्या है? सेक्षिक नीतियों को लागू करना इसका काम क्या है? अकादमिक कारिये पढ़ने लिखने से सम्मंदित जितनी भी किताबे और विशेवस्तू होती है सब तयार यही करता है चाहे हमारी पाठ्चरिया हो, चाहे पाठिक्रम हो सब कुछ तयार करता है यह यह क्या करता है? यह विभाग की मोनिटरिंग करता है देखिए पूरा निदेशक जो भी नीतिया है उनको क्रियानवित करना यह समगर सिक्ष्य अभियान को चलाता पूरा खजाना इसके पास होता है पूरे विभाग की रूप रेखा और डिजाइन तयार करने का काम किसका है? इसका है, जैसे जैसे यह चीज़े आएंगे तब हम इनको पढ़ते हुए चलेंगे लिखो अब इसके बाद हाँ जी एजुकेशन मिनिस्टर हाँ, एम क्या होता है? एजुकेशन, मिनिस्टर नाम लिखा होई मिनिस्टर का देखे इम क्या है? एजुकेशन, मिनिस्टर ACS क्या है? अतिरिक्त एडिसनल कल आचुका था यह किलास में अतिरिक्त मुख्य सच्चिव यह लीजे एडिसनल Chief Secretary इसके उपर तो केवल एक ही होता शीएस उसा सर्माजी जो वर्तमान में हो क्या है C.S. जो सभी सची ओंतुकी क्या है मुख्या है, पूरे सची वाले की क्या है? मुख्या है, और सची वाले की कल बात भी हुई थी अपनी। सची वाले का मूल काम क्या था सेक्षिक नीतियों का निर्मान करना और इसका काम बात भी बताई थी मैंने उन नीतियों को लागू करना मुख्या कौन निदेशक यह सिंपल से स्ट्रेक्चर होती है यह वर्तमान में जो चल रही है अपने यह अब लिखो इसके बाद संभाग राज के बाद कौन से इस्तर पर आते हैं हम शंभाग इस्तर पर पहुशते हैं कितने संभाग हैं भी साथ हैं प्लेःक नो हैं कि दस हैं दस भी सुनने को आ रहे हैं दस नहीं है और जिले कितने है राजिस्थान में अब ही 33 हैं 50 कब हो जाएंगे कब होंगे पता नहीं है निक किस दिन से माने 50 जिले हो जाएंगे अब देखो संभाग संभाग इस तरही है शिक्षा संगुल संभाग को हम देखे जोन भी कहते हैं संभाग को हम मंडल भी कहते हैं कई बात संभाग को जोन भी कहते हैं मंडल भी कहते हैं और शिक्षा विभाग में जो संभाग है उनकी संख्या कितनी है अगर संभाग की बात करें हम संख्या और वो है नो शाथ पुराने दो नए बने थे नो कौन-कौन से संभाग है देखिए मैं नाम लिख रहा हूँ जैपूर जोदपूर उदैपूर कोटा चूरू अजमेर और नागो नावो भरतपूर ये थे देखिए साथ संभाग पहले अपने इसमें दो नए बनाए गए हैं देखिए जो नए बनाए गए वो कौन से आठवे नंबर पर तो बनाए गए पाली और नवे नंबर पर बनाए बीकानेर पहले बीकानेर संभाग नहीं था अब बनाए है नया संभाग लेगे और बीकानेर में जिले कौन से दियें गंगा नगर अनुमानगड और बीकानेर खुद चूरू में कौन से जैसे शिकर जुन्जुनु यानि शेखावाटी के जिले हैं और खुद चूरू, इस तरह से बनाए गई हैं आज के दिन संख्या 9 और संख्या के बाद आता है, इस संभाग लेवल का मुख्या कौन है, मुख्या दीकारी कौन होता है मुख्य अधिकारी की बात करें तो यहां होता है सयुक्त निदेशक जोइन्ट डाइरेक्टर जिसे हम सौर्ट में कहते हैं जेडी और इसके ओफिस में इनका सेयोग करने के लिए निदेशक मोधे के नीचे देखिए कई अधिकारी होते हैं इनके सईयोगी या हम कहते हैं इनके अधिनस्त जो इन डाइरेक्टर के नीचे देखें अतिरिक्त जिलाशिक्षा अधिकारी होता है एक तो अतिरिक्त जिलाशिक्षा अधिकारी कौन बनेगा अतिरिक्त जिलाशिक्षा अधिकारी प्रंसिपल स्कूल के प्रंसिपल की अगर पोस्टिंग यहां हो जाती है तो वो कहलाएगा अतिरिक्त जिलाशिक्षा अधिकारी शौर्ट में हम कहते हैं ADO Additional District Education Officer कौन बनेगा प्रंसिपल दूसरा देखिए होता है उप जिलाशिक्षा अधिकारी उप जिलाशिक्षा अधिकारी उप को कहते हैं डिप्टी उप को क्या कहा जाता है डिप्टी कहा जाता है देखिए अब सोट में क्या बोलते हैं इंगलिस में डिप्टी और यहां कहते उप जिला सिक्षा अधिकारी और उप जिला सिक्षा अधिकारी देखे एक तो हैड मास्टर जो होता था दसवी का वो उप जिला सिक्षा अधिकारी कहलाता था यहां और एक जो PTI होता था फस्ट ग्रेड का उसका परमोशन हो जाता है तो वो भी क् तो यहां दो रहते थे देखे उप जिलाशिक्षा अधिकारी और एक अतिरिक्ष जिलाशिक्षा अधिकारी यह तो कितना एक और यह कितने दो एक सार्रिक्षिक्ष्या का और एक Headmaster दो होते थे इसके अंदर डिप्टी आज भी रहते हैं ये दो लेकिन अब समस्या आएगी Headmaster का कैडर खतम हो गया अब किसको बिठाएंगे अब देखो Vice Principal को बिठाएंगे उसकी जगे कौन होगा क्योंकि वो उसके कैडर के पराबर का है लेकिन वो तो नाम निकलेगा देखे किसको बिठाना है आदेश निकलेगे इन नाम में संसोधन होगा बहुत लंबी चोड़ी प्रक्रिया है जब होगा तब होगा वो तो लेकिन आज के दिन अगर हम देखते हैं तक तो संसोधन किया नहीं गया अभी तो कौन बैठता है हैड मास्टर और सारा रिक सिक्षक दो यहाँ डिप्टी कहलाते है और एक प्रंसिपल कैडर का कौन होता है अतिरित जिला सिक्ष्य अधिकारी और ये तीनों अधिकारी मिलकर क्या करते है सायुक्त निदेशक का सयोग करते है और पूरे संभाग में जो भी काम होता है उसके लिए जिम्मेदार यही होता है अगर किसी संभाग में किसी स्कूल में ताला बंदी होगी तो निदेशक सबसे पहले इसी को फोन करता है डाइरेक्टर जो पूरे राजजीका बेठा है वो फोन किसको करेगा इसको करेगा जिले में नहीं करता हो सायुक्त निदेशक को कहेगा तुमारे देखे उस जिले के उस स्कूल में क्या गटना गटे तुरंत बताओ मुझे रिपोर्ट करो एक गंटे में यह क्या करेगा जिला लेवल पे फोन करेगा किसको किसको करेगा मुख जिला शिक्षय अधिकारी को कहेगा कि आपके उस स्कूल के अंदर तुरंत मुझे बताओ आप आदे गंटे के अंदर क्योंकि उन्हें ने गंटा दिया तो वो आदा गंटा देगा और मुख जिला सिक्ष्य आधिकारी तुरंत खंड लेवल के अधिकारी को कहेगा 20 मिनिट में जल्दी पोँचो क्योंकि उसके निकटतम दूरी पी होता है और खंड सिक्ष्य आधिकारी किसको कहेगा पीयो को दो मिनेटम बताओ मुझे क्योंकि उससे दो किलोमेटर दूरी पी स्कूल होगा, ये एक चैनल होता है, जब राजज लेवल पर आदेश निकलता है तो डिरेक्ट लागू नहीं होते हैं आदेश, उसी आदेश को शयुक्त निदेशक निकालेगा, उसी आदेश को मुख जिल पड़ती है अपने लेवल पर, क्योंकि रजज से कोई नहीं मानता है, इसकूलों में क्या होगा, निकटम अधिकारी से पूछते हैं कि साब बताओ क्या करना है हमें, तो निकटम अधिकारी कहता है कि हाँ, आपको ये काम करना है, वो आदेश निकालते हैं इन सब चीजों तो ये एक चैनल बना हुआ है, जिसको क्या ज western १रादनुकरम और यदी आपने पदानुकरम तोड दिया, जैसे देखिए, सबसे नीचे कौन है, voice principal, उसके उपर कौन था, principal, उसके उपर कौन था, DO, उसके उपर कौन है, deputy director, उसके उपर कौन है, JD, और उसके उपर कौन है AD, अब आप देखिए, यहाँ नीचे एक teacher है हमारे पास, कौन है, teacher लगा हुआ है, अगर वो teacher देगे, सीधा यहाँ पहुंच जाता, माल लीजिए, जिलाशिक्षा अधिकारी के पास, कहाँ पर, जिले में, और वहाँ जाके शिकायत करता है, साब ऐसे ऐसे मेरे स्कूल में य teacher से है, या principal से है, headmaster से है, या गाउं से है, जो भी शिकायत करता है, अब देखिए, यह निर्भर करता है इस व्यक्ति पर, यह व्यक्ति उसकी बात सुन भी सकता है, कई बार व्यक्ति रेके, ऐसे ideal भी होते हैं, कहते हैं, आप आ कैसे गई, डायरेक्टर आनी सकते हैं, कैसे धर कोई भी का निर्भ पूंच जाएंगा, वाँ डायरेक्टर के पास सब लोग, शिकायत ले लेके, तो पहले तो वो नोटिस दे सकता है, उस व्यक्ति को, क्या आपने, क्या अपने, जो निकटतम अधिकारी है, पीयो उसको बताया क्या, क्या आपने खंड क्या जो इस चीज को, वो अधिकार, कई ऐसे अधिकारी होते हैं, कोई ध्यान नहीं देते, ठीक, आगे समझ्या है, देख लेंगे आपकी समझ्या, लेकिन बता रहा हूं, यह कहला था, पदानुक्रम, क्रम होता है, पदों का आप कैसे तोड़ सकते, नहीं तोड़ सकते, क्यों सकते हैं, जब हम हमारे उच्च अधिकारी से पूछ लें, जैसे यह टीचर है, अपने प्रंसीपल से या खंड शिक्ष्याधीकारी से पूछ लें, समय जिला शिक्ष्याधीकारी से समंधित मेरी समस्या है, क्या मैं जाऊँ वा, अगर वो परमीशन दे देता है, तो आप जा सकते हो लेकिन उसको अउगत कराओगे आप उसको बताओगे लिखित या मोखिक जैसे भी सहमती है वह बताओगे फिर जाओगे आप और वहाँ जाके आप उनको कहोगे वो आपसे पूछेंगे मैंने लिखित परमीशन या मोखिक परमीशन लिए लिखित लिए तो ये रही मोखिक है तो ये रही आप साथ फोन करके बात कर लीजिए तो फोन करके बात भी कर सकते हैं ये एक पदानुक्रम चलता है, हाजी, तो फिर खंड सिक्षा दिकारी बैठा हुआ, उसके पास जाईए आप, वो सोलुशन करेगा, अगर वो सोलुशन नहीं करता है, और आप उसके न्याय से देखिए, शैमत नहीं है, तो वो सारे कागजात और रिपोर्ट लेके फिर उच करी आज तक, इसलिए मैं आपके पास आया हूँ, अब आप लीगल हैं, ऐसे तो देखिए, आप खुछ सोच के देखो एक मिनट, अगर निदेशक के पास देखिए, हमारे लाखो टीचर हैं, सब की कोई ना कोई समश्या है, निदेशक के पास लाख समश्या पूच गई त आपको इसलिए बता रहा हूँ, कई बार युव आवस्ता में जोब में लग जाते हैं, और जलदवाजी कर बैठते हैं, कही लोग कह देते हैं, चल उसको कहिया डायरेक्ट, चल उसके पास चलते हैं, यह निर्बर करता है, बहुत सारे अदिकारी इतने संकी भी होते हैं, निरंकुष वादी भी होते हैं, पहले तो आपको नोटिस देंगे एक, आपकी सुनवाई तो बाद मोगी पहले उसका जवाब देना पड़ेगा, और आपके उपर code of conduct लग जाता है, आच्रन के नियम 1971, जिसके अंदर व्यक्तिय के पर खास्ती भी हो जाती है, इसलिए आच् और फिर इनकी एहमियत कम हो जाती है, यारी आप यहां से यहां गए तो इन पदों की एहमियत कम कर दीना आपने, कल को फिर क्या कहेंगे, आपको कोण कुछता है साब मैं ता आप सुपरवाले से मिलिया या, इसका मतलब अनुसास नियम्ता कर रहे हैं आप, मानेंगे नही और इनको मानना देखिया, चलो, अब लिखो इसके बाद, अच्छा संभाग लेवल पर एक चीज़ और लिख लो, नीचे लिख लो, इसकूल शिक्षा पद्धती के अंतरगत, संभाग इस्तर का मुख पदाधीकारी, संभाग इस्तर का मुख पदाधीकारी, कारी, संयुक्त निदेशक होता है, कारिये लिखो, नमबर एक, नमबर एक, संभाग की संपून सिक्षा व्यवस्ता करना, संभाग की संपून सिक्षा व्यवस्ता करना, निद्धिये श्रेणी कार्मिकों। इंगलिस में। अंगरेजिम केते हैं जोइन कराना। अब 2nd grade में कौन होता है, 2nd grade का ध्यापक, 2nd grade का PTI, 2nd grade का बाबू, 2nd grade का लाइबरेरियन, ऐसे बहुत सारे पद होते हैं स्कूलों के अंदर, उन सब का न्युक्ति अधिकारी कौन होगा, ये, 1st grade का कौन होगा, निदेशक, बिकानेर जो है, आप लोगों के जब पोस्टिं कौन होगा, निदेशक, 2nd grade का कौन होगा, श्युक्ति निदेशक, अब चलो इसके बाद, संभाग के बाद आते हैं, जिला इस्तर ये, कौन से इस्तर पर आते हैं हम, जिले पर आते हैं, देखें